नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल ज़ेफ, Legal Eagle चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं जिस मैटर पे बात करने जा रहा हूं ये लगभग आप सभी के केसेस में कॉमन समस्या मिलेगी। एकदम ऐसे कैसे ही लगभग ज़्यादातर केसेस डिज़ाइन किए जाते हैं, झूठे केसेस जो आप पर लगाए जाते हैं। तो कैसे इसमें बेनिफिट लें, कैसे आप इसमें फ़ायदा ले सकते हैं, ये आज के इस जजमेंट के एक कॉन्टेक्स्ट में हम लोग समझाने की कोशिश करेंगे आपको। दोस्तों, इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको बता दूं कि क्रैश कोर्सेज जो हैं उनके बारे में एक जानकारी दे देता हूं कि ये पूरी तरह से आपको उपलब्ध रहेंगे। ये एक तरीके का ब्लूप्रिंट है, इसके अंदर आप कानून की पूरी जानकारी ले सकते हैं और उसके मिसयूज़ से कैसे बचा जाए, उसे यूज़ कैसे किया जाए, उसकी डिटेल्ड जानकारी इसके अंदर मिलती है आपको। सिर्फ एक चीज़ का अभाव होता है, वो हमारे पर्सनल इन्वॉल्वमेंट का। हम पर्सनली इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं रखते। ये ऑलरेडी तैयार एक कोर्स है जिसको आपको गो थ्रू करना होता है, आपके सेल्फ डिसीजंस अपने हिसाब से आपको लेने होते हैं। मगर आप चाहते हैं कि विशेषज्ञता आपके साथ जुड़े और इंडिविजुअली आपके केस को ध्यान में रख के एक कोर्स डिज़ाइन किया जाए, तो वो भी एक सुविधा हमारे पास होती है मेन कोर्स के फॉर्म में, जिसमें आप अपने केस पे पूरी पकड़ रख सकते हैं पार्टी रहते हुए भी, और हर एक बारीकी समझ सकते हैं कि केस में आखिर क्या चल रहा है और आपको किस तरह से फ़ायदा लेना है। बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, और पार्टी इन पर्सन रहते हुए भी आप अगर इस केस को लड़ना चाहें तो ये आपको बेनिफिट देता है। गारंटी किसी चीज़ की नहीं होती है, कहीं भी नहीं होती है। एक ही चीज़ होती है कि आपको इसके अंदर मजबूती मिलती है आपके केसेस को जल्दी और ताकतवर तरीके से पेश करने की। आगे अगर आपको इंस्टेंटली अगर अपने केस से रिलेटेड कोई छोटी मोटी राय लेनी है और डिटेल में अभी किसी चीज़ के बारे में आप परेशान हैं, तो आप एक बार मुझसे व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं, मैसेज डालिए। यहाँ कॉल मत कीजिएगा, कॉल्स हम पिक नहीं करते हैं। अपना भी टाइम बचाइए, हमारा भी बचाइए। मैसेज में ही सारी बात हो जाएगी। आप एक मैसेज डालिए, अपॉइंटमेंट लेना है, आपको हाथों हाथ सारी प्रक्रिया समझा दी जाएगी। इसी नंबर पर ही पेमेंट होता है। आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं और बैंक से भी आप पेमेंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आगे मैं अपनी बात बताता हूँ कि क्या होता है आपके केसेस में गलत तरीके से सभी लोगों को फंसा देने में क्या फ़ायदा ले सकते हैं, कितना बेनिफिट हो सकता है, आज के जजमेंट से समझने की कोशिश करते हैं। यह फैसला जो है गुजरात हाई कोर्ट का है। इस केस में पत्नी ने पति के साथ साथ अपनी सास, ननंद और सास की बहन यानी कि पति की मौसी के ऊपर आईपीसी की धारा चार सौ अट्ठानवे और डॉरी प्रोहिबिशन एक्ट के सेक्शन तीन और सात के तहत एक एफआईआर दर्ज करा दी, जिसमें पत्नी ने पति और उसके परिवार वालों पर यह इल्ज़ाम लगाया कि उन सभी लोगों ने उसको शादी के बाद दहेज ना देने और कम पैसा लेने के लिए प्रताड़ित किया। उसका कहना था कि वह अपने पति के साथ रहती थी, लेकिन उसकी सास, ननद और पति की मौसी यह सभी लोग यूके में हैं और वहां से फ़ोन पर उसके पति को दहेज लेने के लिए उकसाते थे।
जब पति ने इस झूठी एफआईआर को क्वैश कराने के लिए सीआरपीसी के सेक्शन चार सौ बयासी के तहत गुजरात हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की, अब जब सभी बातों को गुजरात हाईकोर्ट ने सुना तो कोर्ट ने पाया कि पति की मां, उसकी बहन और मौसी के द्वारा हस्बैंड पर दहेज मांगने के लिए फ़ोन पर उकसाने का कोई भी सबूत नहीं मिला है, ना पत्नी ने पेश किया है। यह सिर्फ एक कही सुनी और मनगढ़ंत बात है और इन बातों के आधार पर केस नहीं बनता, इसलिए इन सभी बातों पर यकीन नहीं किया जा सकता। जो भी व्यक्ति यूके में रह रहे हैं वह भी इस दहेज प्रताड़ना में शामिल हैं, क्योंकि ना तो वह कभी शादी के बाद पत्नी से मिले हैं और ना ही उन्होंने दहेज मांगा है। इस तरह का मतलब झूठा आरोप बनाया गया है। जब सारे तथ्यों को कोर्ट ने देखा तो उसने एक एफआईआर में से यूपी में रह रहे पति के सभी रिश्तेदारों के नाम हटा दिए और इस तरह से वह एफआईआर क्वैश हो गई। जनरली आप क्या करते हैं, आप थानों में भागते हैं और पैसा खिलाने की कोशिश करते हैं कि हमारे मदर फादर का नाम हटा दीजिए या हमारे रिश्तेदारों का नाम हटा दीजिए। गलतफहमी मत रहिए, कुछ नहीं होता है, बिल्कुल सिंपल रूल है। जब केस चलता है तो इसमें अगर सबूत नहीं है तो सिर्फ पार्टी पति को बनाया जाएगा। ये पूरी तरह से सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस हैं। मदर फादर रिश्तेदारों को नहीं बुलाया जाता इसके इन केसेस में। अगर आपको कोई मिसगाइड कर रहा है कि सभी आएंगे, सभी को बुलाना पड़ेगा, ऐसा कोर्ट में कहीं प्रचलन नहीं है। कितने ही लोग हैं जो यहाँ अभी जुड़े हुए हैं और जिनके केसेस पुराने हो चुके हैं, वो खुद भी इस बात से एग्री करते हैं, उनके अनुभव से फ़ायदा उठाइए, वो भी आपको बता देंगे ऐसा कुछ नहीं होता। बेकार में नाम हटवाने कटवाने के चक्कर में लगे रहेंगे तो केस को कमज़ोर होने से थोड़ा सा बचा नहीं पाएंगे। कमज़ोर केस जो होता है वो लंबा नहीं चलता। तो कमज़ोर कैसे होगा, बजाय वहाँ पैसा खर्च करने के आप उसको एफआईआर को क्वैश करा लीजिए और एफआईआर को क्वैश कराकर आप आराम से अपने केस के अंदर मजबूत हो सकते हैं, क्योंकि एक झूठा केस आपको फैक्ट्स को अपने हिसाब से चलाने के लिए मजबूती दे देता है। भाई झूठ पकड़ा गया, एफआईआर क्वैश हो गई, तो पक्की बात है कि उसके अंदर आपको रिजल्ट तो आ गया। अब उसी क्वैश्ड एफआईआर को हर केस में रेफरेंस की तरह से यूज़ कीजिए कि मेरे खिलाफ झूठे आरोप बनाए जाते हैं, मनगढ़ंत कहानियों से ये सब कुछ किया जा रहा है, तो क्रॉस एग्जामिनेशन से लेकर हर जगह आप बेनिफिट भी रहेंगे हर केस के अंदर और उसका रेफरेंस आप यूज़ करते रहिए। दोस्तों आपको आज का वीडियो कैसा लगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और उसके साथ एक नोटिफिकेशन का ऑल का ऑप्शन उसे दबा दीजिएगा, तो रेगुलर आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। आप पहली बार आए तब भी, और आप जो कंजूसी करते हैं वीडियो देखकर और एक छोटा सा एहसान नहीं करके जाते, तो वो आज सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। और ऐसे ही आते रहिए। कमेंट सेक्शन में लिमिटेशन है, सवालों का जवाब नहीं दे सकते, सिर्फ आप वीडियो से रिगार्डिंग या हमारे किसी टिप्पणी से रिगार्डिंग वहाँ पर कमेंट कीजिए। सवालों का जवाब देने के लिए पहले से सुविधा है आपके पास में, तो वो आप अपॉइंटमेंट लेके कर सकते हैं। पर कमेंट सेक्शन में सवाल पूछकर आप अपने आप को हतोत्साहित ना करें, हम चाहते हैं आप प्रोत्साहित रहें। Thank you.